Hello friends, welcome back to my YouTube channel. आज की वीडियो में हम सीखेंगे कि हम SketchUp के अंदर Angular Dimension कैसे लगा सकते हैं और उसके लिए हम यूज़ करेंगे एक Extension का जिसका नाम है Angular Dimension. कैसे इंस्टॉल करना है, कैसे डाउनलोड करना है, वो सब चीज़ें मैं आपको बताऊंगा। अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और कमेंट करना मत भूलें नेक्स्ट वीडियो आपको किस Extension पे चाहिए। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। तो आप कुछ इस तरीके की Angular Dimension लगा सकते हो, वो है with the help of this Angular Dimension. सबसे पहले बात करते हैं कि इसको आप इंस्टॉल कैसे करोगे। इंस्टॉल करने के लिए आपको जाना है वही सेम साइट है स्केचुकेशन, यहाँ पे लिखना है Angular Dimension 2 और ये आपके पास एक डायमेंशन होगी Angular Dimension. इसको आपको पहले लॉगिन कर लेना है किसी भी आईडी से और फिर यहाँ से आपको डाउनलोड पे क्लिक करना है। डाउनलोड पे क्लिक करने के बाद ये डाउनलोड करने के लिए बोलेगा Angular Dimension एंड यहाँ पे आपको सेव कर देना है। सेव करने के बाद आपको दोबारा SketchUp पे जाना है, फिर आपको जाना है Extension मैनेजर पे, इंस्टॉल Extension पे क्लिक करो, डाउनलोड्स पे जाओ, सिलेक्ट करो, ओपन करो, तो आपकी Extension इंस्टॉल हो जाएगी। और राइट क्लिक करके आप Angular Dimension 2 को ऑन कर सकते हो। आपके पास कुछ इस तरीके की डायमेंशन आएगी। अब इसके अंदर क्या-क्या ट्रिक्स हैं वो सारी चीज़ें आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगी। अब मान लो मैं एक लाइन कुछ ऐसे लगा देता हूँ यहाँ पे। अब मैं जाता हूँ Angular Dimension पे, आपको पहला क्लिक करना है यहाँ पे, फिर इस कॉर्नर पे, फिर थर्ड क्लिक यहाँ पे, तो आपके पास इस तरीके से एक Angular Dimension आ जाएगी। कितना एंगल है यहाँ पे, फॉर एग्जाम्पल यहाँ क्लिक करो, यहाँ क्लिक किया, ये क्लिक किया, तो ये एक Angular Dimension आ गई। अगर आप 90 डिग्री की डायमेंशन लेते हो तो ये जैसे 90 डिग्री है तो एक रेक्टेंगल बन के आ जाएगा। इसको 90 कैसे दिखाना है उसके बारे में कंप्लीट हम बात करेंगे। अब मान लो मैंने एक डायमेंशन यहाँ पे लगाई, बट यहाँ पे ना क्लिक करके मैंने अपना कोई भी लाइन यहाँ पे क्रिएट की तो भी ये डायमेंशन दिखा देगा। क्लियर है? अब इस डायमेंशन की आपको सेटिंग चेंज करनी है, तो जैसे ही आप डायमेंशन लगाओ और उसके बाद यहाँ पे क्लिक करोगे Angular Dimension सेटिंग, तो वो जो लास्ट डायमेंशन आपने लगाई थी सिर्फ उसी की सेटिंग चेंज कर सकते हो, बाकी की नहीं कर सकते। तो जस्ट बनाने के बाद सेटिंग्स करो, वो सेटिंग उसी डायमेंशन के लिए आ जाएगी। क्या-क्या सेटिंग है बात कर लेते हैं। सबसे पहले है एरो स्टाइल। एरो स्टाइल है क्लोज। क्लोज का मतलब जो ये एरो लगाई है वो क्लोज है। अगर मैं इसे ओपन कर देता हूं तो आप देखोगे दोनों साइड की जो एरो होंगी वो आपकी ओपन हो जाएंगी कुछ इस तरीके से। अगर आप स्लैश लगाओगे तो इस तरीके से देखोगे आप स्लैश आ जाएगा दोनों साइड पे। डॉट लगाओगे डॉट आ जाएगा और नन करोगे तो कुछ भी नहीं आएगा, नॉर्मल एक लाइन आ जाएगी। तो अब आपको जैसी भी डायमेंशन चाहिए वो आप यहाँ पे यूज कर सकते हैं।
फिर है एरो का स्केल। ये एरो अगर आपको छोटा लग रहा है तो बड़ा कर सकते हो। यहाँ पे एरो का साइज है तो यहाँ पे लिखा हुआ है जो आप साइज रख सकते हो 0.03 से 0.15 तक ही रिकमेंडेड है, उससे ज़्यादा या कम नहीं रख सकते। अभी 0.05 है, अगर मान लो मैं इसको 0.1 कर देता हूँ तो और 0.1 करेंगे तो आप यहाँ पे एंटर प्रेस करो तो वो अप्लाई हो जाएगा। आप देखो एरो साइज बड़ा हो गया। अगर मैं यहाँ पे 0.15 कर देता हूँ तो और बड़ा हो गया। अगर मैं यहाँ पे 2 करूंगा तो वो एरर दिखा देगा। अब मान लो मैंने यहाँ पे कर दिया 0.1, वैल्यू इसकी 0.1 किया। अब है आर्क रेडियस। आर्क रेडियस में क्या है, अभी आपका जो आर्क है वो यहाँ पे लगा हुआ है। यहाँ पे अभी इसने लिखा हुआ है leave at zero to use distance, zero रखो, डिस्टेंस के अकॉर्डिंग वो अपने आप ही लगा देगा, सभी चीज़ों को मेजर में ध्यान रखते हुए। बट अगर आप यहाँ पे क्लिक करोगे 1 एंटर तो ये 1 इंच आ जाएगा। 1 इंच देखो इतना सा है बस। अगर मैं कर देता हूँ इसे 10 इंचेस, 10 इंचेस यहाँ तक आएगा, देखो इतना, ठीक है। अब आपको कितना बड़ा स्केल रखना है आपकी ड्राइंग के हिसाब से वो आपके ऊपर है। मान लो मैंने 30 इंचेस कर दिया, इतना आया, या 40 इंचेस कर दिया, इतना आया, तो फिट में भी डाल सकते हो कि मेरे को 5 फीट का चाहिए, तो यहाँ तक आपका इस तरीके से आ जाएगा। तो ये बेसिकली जो आपकी आर्क है उसका स्केल हो रहा है कि आपको कितना छोटा चाहिए और कितना बड़ा चाहिए। उसके बाद आते हैं आर्क के सेगमेंट। जो ये आर्क आपने लगाई है ये कितनी स्मूथ है, तो यहाँ पे आप देख सकते हो बेसिकली सेगमेंट होते हैं। ये टोटल 12 सेगमेंट है, आप इन सेगमेंट को चेंज कर सकते हो। अगर मैं इसे 10 करता हूँ तो आप देखो इस तरीके से आपके सेगमेंट बढ़ जाएंगे। अगर मैं 30 करता हूँ तो 30 सेगमेंट हो जाएंगे, आपकी आर्क और स्मूथ हो जाएगी। देखो कितने सारे पॉइंट आ गए अभी यहाँ पे आर्क में। अगर मैं यहाँ पे 8 करता हूँ तो पॉइंट यहाँ पे कम है, दूर दूर पॉइंट है। अगर मैं यहाँ पे 30 करता हूँ तो आर्क के अंदर काफ़ी सारे सेगमेंट आ गए और आपकी आर्क और ज़्यादा यहाँ पे स्मूथ हो जाएगी। क्लियर। उसके बाद है लाइन स्केल। लाइन के स्केल के अंदर अब यहाँ पे वैल्यू है 1 से 1.2 के बीच में रख सकते हैं। अब लाइन स्केल है ये वाला, अगर मैं यहाँ पे 1 रखता हूँ तो आप देखो जो लाइन है वो यहाँ तक आई है, पूरा पॉइंट तक, आगे एक्सटेंड नहीं हुई है। और अगर मैं इसकी वैल्यू 1.5 कर दूं तो 1.5 नहीं रख सकते, लास्ट 1.2 तक रख सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे वैल्यू की 1.2, तो यहाँ तक आप इस लाइन को एक्सटेंड कर सकते हो, जो एक्सटेंशन लाइन आपकी। अब बात आती है टेक्स्ट स्केल और टेक्स्ट हाइट। टेक्स्ट स्केल को हम वैल्यू डाल सकते हैं 0.03 से लेके 0.2 तक। अब मान लो 0.03 ही डालता हूँ सबसे कम, तो आपका देखो यहाँ पे स्केल हो गया। अगर मैं यहाँ पे 0.1 डालता हूँ स्केल बढ़ गया, और अगर मैं यहाँ पे 0.2 डालता हूँ तो स्केल और बढ़ जाएगा आपका यहाँ पे। तो ये हो गया आपका टेक्स्ट स्केल। अब बात करते हैं टेक्स्ट हाइट की। टेक्स्ट हाइट को वैसे हम 0 पे छोड़ सकते हैं, बट अगर हमें लगे कि छोटा बड़ा हमें करना है तो मान लो मैं 1 करता हूं तो देखो ये उसी की तरह काम करेगा।
जो टेक्स्ट स्केल है उसी की तरह वो काम करेगा। इसको आप अपनी मर्जी से इसी की हेल्प से आप इंक्रीज और डिक्रीज कर सकते हो। अब बात करते हैं use square mark for 90 degree. अब ये क्या करता है बेसिकली, अब जैसे 90 डिग्री का मैंने लगाया था, मान लो डिलीट किया, दोबारा लो, यहाँ पे जैसे मैंने ये 90 डिग्री लगाया तो ये इस तरीके का है। मैं ऐसे नहीं चाहता, मैं तो मार्क चाहता हूँ 90 डिग्री लिखा हुआ है, तो इसे अनचेक कर दो। तो यहाँ पे आप देखोगे एक 90 डिग्री का मार्क इस तरीके से आएगा। अब इसमें सेगमेंट बहुत अच्छे से काम करेंगे, 8 करोगे तो यहाँ पे सेगमेंट देखो बिल्कुल कम हो गए, 8 से कम आप रख नहीं सकते, और जितने ज़्यादा सेगमेंट आप यहाँ पे कर सकते हो स्मूथ करने के लिए। तो इस तरीके से आप कोई भी एंगुलर डायमेंशन चूज कर सकते हो। उसके बाद सेव कर सकते हो इस वैल्यूज़ को एज ए डिफ़ॉल्ट वैल्यू, और अगर आप लोड डिफ़ॉल्ट पे क्लिक करोगे तो जितनी भी वैल्यू थी वो डिफ़ॉल्ट वैल्यू में कन्वर्ट हो जाएगी। फिर आप ओके करो और इस तरीके से आप सारी चीज़ें यहाँ पे डायमेंशन क्रिएट कर सकते हैं। किसी भी लाइन पे कैसे भी अगर आपको क्रिएट करनी है, जैसे भी आप रखोगे उसी तरीके से वो उसकी डायमेंशन यहाँ पे पिक करेगा। तो ये था एंगुलर डायमेंशन को आप कैसे यूज़ करोगे, बहुत यूज़फुल होती है जब हम काम करते हैं। तो आशा करता हूँ आपको वीडियो अच्छी लगी है। अगर वीडियो अच्छी लगे प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करना मत भूलें। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में किस नेक्स्ट टॉपिक पे, तब तक के लिए thank you so much video देखने के लिए।